इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके आईफोन में एक ऑप्शन होता है अनाउंस नोटिफिकेशन ऑन स्पीकर। तो अगर आप इसे इनेबल कर देते हैं तो इससे होगा क्या, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आने के लिए आ, सबसे पहले आपको आपके फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है और इसके बाद यहाँ पर आप एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक कर लें एंड इसके बाद नीचे की तरफ आएँ और सिरी पे क्लिक कर लें। अब यहाँ पर मैंने स्पीकिंग रेट कम कर दिया था, सॉरी, ठीक है, आपको इग्नोर करना है, ये मेरे से गलती हो गई थी, ठीक है। तो आपको अब आना है नीचे एंड यहाँ पर आपको दिखाई देगा अनाउंस नोटिफिकेशन ऑन स्पीकर, तो ये आप इनेबल कर दें। मैं आपको इससे समझा दूं कि ये होता क्या है। जैसे ही आप इसे इनेबल करते हैं तो यहाँ पर अनाउंस नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से अपनी एप्लीकेशंस ऑन कर सकते हैं। मान लीजिए Instagram की इसे नोटिफिकेशन मैंने यहाँ पर ऑन रखा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आईमो ऑन है, Instagram ऑन है, गूगल मैप्स ऑन है। तो जैसे ही Instagram की कोई नोटिफिकेशन आएगी तो सिरी पढ़ के सुनाएगा क्या क्या नोटिफिकेशन आया है, क्या मैसेज आया है, सिरी आपको पढ़ के सुनाएगा, ठीक है, अनाउंस करेगा नोटिफिकेशन को। एंड इसके बाद यहाँ पर रिप्लाई विथ कंफर्मेशन, अगर आप इसे यहाँ से ऑन कर देते हैं रिप्लाई विथ कंफर्मेशन को, तो होगा क्या कि जो भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिक रिप्लाई सपोर्ट करती है, सिरी ऑटोमेटिक उसको रिप्लाई भेज देगा, वो सेंस करके कि इसका रिप्लाई क्या होना चाहिए। अगर वो कुछ ऐसा भेजता है you welcome, तो सिरी बोल देगा thank you, या ऐसा मतलब जो भी रिस्पॉन्स उसे लगता है वो विदाउट आपके कंफर्मेशन के भेज देगा अगर आप इसे इनेबल कर देते हैं तो। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।